मैं यह कहूंगा इस केंजल सर्कार से के आप हमारे इस साथी को लाइट नी मतले पुरा जाग समुझाए जो है वो सत्पाल मलग जी के पीसे खड़ा है अगर आप हमारे इस साथी को नजब अजाज करोगे तो जाग फुट करके नहीं पतेगा जिसने भी खैड लगाई पड़गीरे मू की खानी जाटाने मर्याजानियों हो जावै जबते रामी जाटाने मर्याजानियों हो जावै जबते रामी देखी के नारगडाई चाकी के पाटा की आजातन बात बता दूँ अन्खी इन जाटा की गुद्दीला राखी रहिनने फन चांड़ मोपवत को चांड़ को कठिन प्रीक को की है आप एाजनीती में बड़त गए हो फिजेपी का जाद यह सत्ता विरोदी दिखे विपक्स दिखे साथ अल्टा पल्टी पाच्छे दोनू आंकी एक जाते हमने दुस्मन की भी कोन्या रहे पिछान कठे क्यों ना होते जाते रहां अल्टा की तिन लेने एक कोन्या होते बिंदर अपां भी अनाडीस है और चोधर के पुखे अपने सारे अगाडीस है या समस्या भाई बाई तो काम करें मेरे पास मैसे जाते हैं भाई कि मैं लालजमत नहीं लागरें वो या काया जो उसे की टांखी चनी कोशिश करांगे के बात है एक कोन्या होते बिंदर अपां भी अनाडीस हैं और चोधर के पुखे अपने सारे अगाडीस हैं आगली रेन मैं जोर्दा तालिया चाओंगा जो मश्राओंगा उपरे आरे के एक के था तरे पैछो डुरां कठे क्यों ना होते जाते रां जैसा मेरे भाईयों ने बतारा कि जब मैं भी लंदन से आया था हमने मुईम चलाई थी कि लंदन में पांच इट जो जड़ाट बहुन में लगेंगी वो इंदुस्तान की मिट्टी की लगेगी ताकि वहाँ पे रहने वाड़े बच्चे को ये पता चले इस बहुन की निर से निव रखी ही है तो लेकिन एक हैसे ही हमारी भूमी मा भूमी का यहां पर भी थी सर्चोटू राम ने 1911 के दोर में जाट रोत तक में जाट कोलेज रोत का निर्मान किया दा मैं जब भी इंदुस्तान में आता हूं तो चोधरी चोटू राम जी की सपादिस्टल को नमन मासोया हुआ है आज उन सिक्सा संतानों को बचाने कि जुरू होता है हमें उन सिक्सा संतानों करने के जुरूर होता है और दीन बंदू छोटू राम केवल एक बात कहते थे, वो कहते थे, जात से मैं जाट हूँ, करम से और धर्म से मैं किसान हूँ, तो मेरा सभी मानोबाओं से राजनितिगों से ये निवेदन है, कि सारे ये नारा अपना लें, बाकी कोई दिक्कत नहीं होगी। एक भाईकर रे खा के वही जात जो असर बने है, उसके बिला नारा में सरीया आजिया है, मैं यक कहना चाहता हूँ, कि बिजनस में अपने बच्चों को आगे बढ़ाओ बड़ी बड़ी इंडरस्टी लगाओ यह जो बड़े बड़े इंडरस्टी जिस हैं इनको क्रोडों रुपे की सर्चिडिया मिलती है जाटों को चाहिए कि वो अपने बच्चों को इंडस्टी में आगे ले जाएं और एक बात मैं और रिक्वेस्ट करूँ आप से कि फजूर खर्ची बंद करो जो हम शादियों पे जो हम डेट पे बेस्वार कैसा सर्च करते हैं ये खर्चे बंद करो और इसको समाच की बनाई के लिए लगाओ मैं जादा ना बोलता हुआ मैं ये अपीर करूँगा यहां के अर्ग्माइजर्स को कि आए जमु किश्मीर में भी आप इसी किसम का जाट समेलन जो है ये किया जाए जमु किश्मीर का जाट बहुत पिश्मीर में जाटों की अबादी इतनी जादा नहीं हम लोग बहुत ही जन्गों का शिकार हुए हम 47 में उजड़े हम 65 में उजड़े हम 71 की मार में उजड़े च innocent जो हमारा झाल जाटों का वो पाकिस्तान में जला गया जाटों को पूरे बाडर रुपे बिशा दिया आए दिंग जब भी पफिस्तान फाइरिंग करता है हम लोग को उजड़ना पड़ता है मेरे दोस्तों साथियों जाटों को कोई नमेंगी नहीं देता था हमें कोई पुरू टिकल पाती टिकल नहीं देती थी हमारा एक MLS 65 में और उसके बाद 96 में यह चोधरी विक्रम रंदावाजी के पिता जी 96 में MLS बढ़े बीजेपी ने उनको टिक्ट दिया उसमल्क बीजेपी से कोई टिक्ट लेता नहीं था तो उनको टिक्ट मिला और 2002 में मैं MLS बना सबसे पहले जों कुस्मीर की सरकार में MLS बना उसके बा हमने एक बारिसी तरह लोगे कटे किये और हमने एक विशे रखा जाग समधाय और राजमिती हमने कहा के राजमिती में आगे कड़ो हमारे लोग वहां आज उनाइट हुए मैं ज्यादा नहां बोलता हुआ एक बात यहां कहुंगा कि हमारे जो सद्पाल मलक दी जो किश्मी सावाज नहीं है लेकिन वो हमारी ब्रादरी के एक मेर साथी हैं मैं यह कहुंगा इस साथी को लाइट नी मतले पुरा जाग समुदाय जो है को सद्पाल मलक जी के पीशे खड़ा गया अगर आप हमारे इस साथी को नहीं दाव करोगे तो जाग चुट करके नहीं पटेगा इसलिए मेरे दोस्तों साथियों मैं जादा ना बोलता हुआ मैं औरनाइजर सहवान को इनका शुक्री आदा करता हूं कि यह पूरी दुनिया के जाटों को एक मंच पहलाते हैं सबी पूलिटिकल पार्टिके जो भी जाट हैं उनको बुलाते हैं और जाटों की बेकरी की ब सब्सक्राइब करना चीज पड़ी है करना चीए एक जो जाएज हुआ है काम यह नहीं है कि आप अच्छा इतने पागल हो जागा हुआ है जड़ता मुठे हैं जड़ता है इनको दर्गाह का न लगाएगा देखो इनकी मेहनत है जो आजाम याड़ा है सारे कठे हैं आजाम चरुक्ता करता सकता है तो सब्से यह उमीद है कि अब शिक्सा इसी मजबूत होगा तो राष्ट्र भी मजबूत होगा क्योंकि दा होना से ओत्परोत यह जाट समाज है और किसी ने एक कमी की अंतिम पक्तियों के साथ मैं बात को खत्म करूंगा कि जिन्दकी मैं वह जिया जो नाम जग मैं कर गया और जो कर सक्या कुछ नहीं वह जिन्दा र उन लोगों में अगर किसी एक विप्ति को जुरूरत पड़ती है तो पूरे का पूरा समुदा है उनके साथ खड़ा होता है और आपने के होगा है जिसने जुरूरत पर इसका फोन ठाना सुड़ते है कोई पीसे मना मायन ले कोई मने बुलाई ना ले मने नींद खराम ना करत है और उन में अच्छे विचार हो राश्ट भगति का भाव हो माता पिता के प्रती समान का भाव हो और अपने निश्च को चहु मुखी विकास के और ले जाने में हम पूरा योगदान करें और समाज के लोगों को आने वाली पीडियों को सिक्षित करें जिसे एक अच्छे समाज का निर्मान हो सके तो इस प्रकार की विचार धारा को लेकर आपस में संक्ठित होकर के विचारों बातों निश्चित रूप से वही तो सब बाते हुई हैं कि स्वामी दयानंद सरस्वती गुरु जंबेश्वर जी गुरु नानक देव जी महराज ने जो सरल मारग लोगों को दिया था उन सब पर चलते हुए कुरीतियों को त्याग करके और एक अच्छे नशा मुक्त समाज का न चैने हैं इस तैनल किए और सब्छाएं झाल मैं करना करना है यह सबसे बड़ी बात सब्साने सते अच्छी सब को साथ करके और बदाव हो सकता है अपना समाज का नाम उच्छा हो सकता है